एक क्रांती कारी एक क्रांती कारी हजारों क्रांती कारी तैयार कर सकता है और नेता तैयार कर सकता है समाज में क्रांती कारी लोगों की जरुवत है नवीन जी की जरुवत है संभू जी की जरुवत है गाउ में काम करने वाले लोगों की जरुवत है ऐसे लोगों की जरुवत जो ये नीचे खड़े हैं इनकी कोई तन्खा नहीं है अगले दिन इनके साथ क्या होजा इसकी कोई गैरंटी नहीं है तो अम्बेट करकि उस बात को याद करिया ना कि वो कह कर कि मैं हिंदु कोड बिलको भारते सम्मिधान की तरह बहुत जरूरी मा जरुवत है नवीन जी की जरुवत है संभू जी की जरुवत है गावं में काम करने वाले लोगों की जरुवत है अगले दिन इनके साथ क्या होसे इसकी कोई गैरंटी नहीं है अभी जैसे नवीन जी ने कहा कि हम ये लड़ाई जीतेंगे लेकिन जीतेंगे तभी जब जिनके लिए हम लड़ाई लड़ रहे हैं वो उन दुश्मनों के खेमे से उनके चंगुल से बाहर निकल आएंगे यहां हम जिनके खिलाफ लड़ रहे हैं उन्होंने हमारे लोगों को एक शचर्द के यार में, एक शचर्द की जाल में हिंदुत्व के डंके पर उन्हें जोड कर रखा हुआ है जबकि वो खुद उस शचर्द से बचते हैं कि हम वो नहीं है तो हमें पहले तो अपने लोगों को वहां से निकालना होगा और वो काम क्रांती कारी लोग कर सकते हैं एक बहुत खूबसुरत बात जो बहुत जरूरी और समाज को समझनी बहुत जरूरी लेकिन बुरा मत मानना एक नेता कभी भी क्रांती कारी तैयार नहीं कर सकता ना खुद क्रांतिकारी हो सकता मैं किसी नेता विशेश को नहीं मैं इतिहास से भरी हुई चीज कह रही हूँ एक क्रांतिकारी अम्बेट करने हजारों नेता तैयार कर दिये और पिरजेंग समय पर खुद भी नेता बनकर संसत्तक गए कानून मंत्री बने लेकिन एक भी नेता एक भी क्रांतिकारी को तैयार नहीं कर पाया नेता चापलूस तैयार करता है स्वाभी मान मारता ताकि उसकी चापलूस ही करते रहे समाज में क्रांतिकारी लोगों की जरुवत है नवीन जी की जरुवत है संभू जी की जरुवत है गाओ में काम करने वाले लोगों की जरुवत है ऐसे लोगों की जरुवत जो ये नीचे खड़े हैं इनकी कोई तन्खा नहीं है अगले दिन इनके साथ क्या हो जै Grandpa इसकी कोई गैरेंटी नहीं है उसके बाद भी ये लोग लगे हुए है उस गावगाव में काम करने वाले लोगों की इज़द करने की ज़रुवत है जो बिना किसी नेता की भूग लिए नेता बनने की भूग लिए लगतार काम कर रहे हैं और ऐसे लोग इनमें भी बहुत बैठे हैं उनकी पडूलत ये कारेकरण सफल होते हैं तो पहली चीजिए नेताओं से क्रांती कारी कोई नही तयार होता लेकिन क्रांती कारियों से हजारों नेता तयार हो सकते हैं इसकी गarinटी मैं भी देती हूं और तिहास भी इस्से भरा पड़ा है दूसरी चीजिए है एक निश्वक्ष पत्रकार निश्वक्ष पत्रकारिता करता है तो ये दो ही लोग नेताओं को घेण सकते हैं मेरी हाथ जोड कर अपील है ये समय चाप भुलूसी का नहीं बचा है ये समाज एक दूपता हुआ जहाद होता जा रहा है और एक एक करके अगर हमने बचाने की कोशिस की तो हम एक एक करके इसके नीचे दपके मर जाएंगे और हमने सबने हाथ लगा कर उठा करके इसको बचाया तो मुझे लगता है अभी 2024 में भी हम इसको बचा सकते हैं तो सब को एक जुठो करके बचाने की जरुवत है आज केबल कहने की जरुवत नहीं है मैंने कह दिया उसने भी कह दिया सब कहके जा रहे हैं एक जुठो लेकिन क्या गारंटी दे कर जाएंगे कि ये सारे नेता एक जुठोंगे क्या क्या जिन्मेदारी लेकर जाएंगे कि य कोई समिक्षा होगी कि हम बैठेंगे कि हां अगला रास्ता क्या निकाला जाएगा हमें हमने अपनी बात बोल दी लेकिन हमारे समाज को क्या लाब हुआ हमें इस पर अपनी समिक्षा करनी होगी मेरे सारे लोग जितने भी यहां बैठें बहुत बहुत दूर से आये हैं असाम से आया है कोई पंजाब से निकलने चाहिए समाज को एक उमीद है कि आज के कारेकरम से कुछ होगा दोदिन आप लोगोंने लगाया है समय लगाया खर्चा लगाया है तो इसका रिजल्ट निकालना और दूसरी बात एक है हर व्यक्ति लड़ाई लडने की बात कर रहा है लेकिन क्या ये लड़ाई सिर्फ पुरूसों की है क्या महिलाई इस लड़ाई में शामिल नहीं है हमारे घरों में किसी ना किसी रिस्ने में दो से चार महिलाई हर परिवार में उपस्तित हैं लेकिन इस कारे करम में एक भी महिलाई एक परिवार की नहीं बै उनकी रेलियों में महिलाओं की संख्या जादा होती है और आपकी रेलियों में महिलाओं की संख्या कम होती है आपकी महिलाओं उनके यहां कलस यात्रा कर रही है और आप यहां बैटकर भासर दे रहे हैं अंबेटकर वाद का अगर आप अंबेटकर वादी हैं तो नया पिरि समाज की तरक्की उस समाज की महिलाओं से आकी जाती है और आपकी स्थिती आपकी महिलाओं के ना होने से ही पता चल रहे कि आपने कितनी तरक्की करी है आपने तरक्की तो करी है लेकिन पुरुसवादी सोच पर अम्बेट करवादी सोच पर आपने तरक्की अभी तक नहीं क व्हुरजी है आप चाहते हो कि वह खर में आपको कपड़ों पर फोलगा कि अम्भैत कर बादि पूरुसों पर नेट fright ن्याय और संसां है महिला के लिए कि एक बिन के लिए मंच महिलों के लिए खाली कर दे लगजे कि आई कि साहे किया बोलो, टेअरा, बोलो फ obesity क अब पर गण्टी बजाती रहेंगी, बहाँ है वह एस्ट्रो ल्यजर्ट से ग्यान पूसरेंगी कि कल कूं सा कपड़ा पेनना है डिया में प्ले ही मेंट कर वात की बात करो लेगिन आपकी डिवीं तो एस्ट्रोजर उनके हिसाब से करके आ रहे हो और यहां उनके खिलाप लड़ रहे हो यह लड़ाई जीतने के लिए हमें हमारी महिलाओं को तैयार करना होगा आप यहां समाज को तैयार करते हो अंबेट करवाद के लिए वहां आपके महिलाओं तैयार करते हैं आपके बच्चों को ब्रहम्म कहता है मेरी अपील है कि एक जुड़ोने के लिए बैठ कर प्लानिंग करिए सारे नेता भाजड दे के गायब न हो जाए आज साम को बैठें और कहें कि अगला रास्ता क्या निकाला जाएगा बरना ये गले की खुजली खतम की बात खतम हो गई जंता ने सुना हमने बोल दिय बहुत कुछ भरा पड़ा है असाम से आये हुए एंपी साब ने बहुत अच्छी बात कही मैं आइडोलोजी की कदर करता हूं मैं आइडोलोजी पर काम करना चाहती हूं इस देश के लिए इस समाज के लिए इस डूपते हुए अपने परिवार के लिए ये पूरा जीवन क कहां चाहती हूं आइडोलोजी को घर घर तक महिलाओं तक आपके बच्यों तक पहुचाएना चाहती हूं मैं देख़ों कि कितने लोग कहेंगे कि ठीक है आप जैसे सूओ लोगों को हम चलाएंगे रात दिन और आप जाकर की काम करो वादा करती हूं मैं और मुझी जैसे यातिगत जनगर्णा की वो जातिगत जनगर्णा नहीं कराएंगे हमें ऐसे लड़ाई लड़ते रहेंगे आज हमारी पार्टियां भी हैं संगठन भी हैं एंज़ी धियूब्या बीचिनत करोणों करोणों रूपर हैं MPML भी हैं मंत्री भी हैं एक फंड खट्न कीजिए और जाति गजंगर्णा राष्टे इस्तर पर खुद करेवाईए खुद करवाईए जितने समाजी कारे करतो और संगठन लगबग 36 लाग संगठन भारत में दीजिए इनको काम करवाईए इना हायर इनसे करवाईए जाति गजंगर्णा आप करिए अपने आकड़े खुद तयार क्योंकि सरकार नहीं करेगी और आपके जितनी भी पार्टिय हमारे जितने भी नेता हैं एक राष्टे इस्तर पर नेता चुनलो बहुत हो गई लडाई जगडे